हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 14 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, आज है 14 अप्रैल और 14 अप्रैल को भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म दिवस है और प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है। और जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे ये भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और दोस्तों, इनका जन्म कब हुआ था? तो 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म हुआ था। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो चलिए आज का करंट अफेयर का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, चर्चा में रहे छब्बीस बटे ग्यारह के योद्धा शौर्य चक्र विजेता मरीन कमांडो प्रवीण तेवतिया उत्तर प्रदेश के किस जिले के निवासी हैं? ऑप्शन नंबर ए है बुलंदशहर, बी है गोरखपुर, सी है कानपुर और डी है आगरा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए बुलंदशहर। 26 नवंबर 2008 को देश की आर्थिक राजधानी मुंबई पर हमला करने वाले आतंकियों को पस्त करने वालों में बुलंदशहर के गांव भटौना निवासी मरीन कमांडो प्रवीण कुमार तेवतिया की बड़ी भूमिका थी। अब इन्होंने विश्व की सबसे कठिन स्पर्धा मानी जाने वाली आयरन मैन में सफलतापूर्वक हिस्सा लेना शुरू किया है। अब दोस्तों, ये जो स्पर्धा है आयरन मैन, इसमें होता क्या है? तो इसमें 3.8 किलोमीटर समुद्र में तैराकी होती है, 180 किलोमीटर साइकिलिंग और 42.2 किलोमीटर की दौड़ को एक के बाद एक पूरा करना होता है। अब उनके इस प्रयास को फिट इंडिया ने भी सराहते हुए अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो 26 नवंबर 2008 को आर्थिक राजधानी मुंबई पर जो हमला हुआ था, आतंकी हमला, तो उसमें आतंकियों को परास्त करने में जो बुलंदशहर के गांव भटौना निवासी मरीन कमांडो प्रवीण कुमार तेवतिया थे, इनकी बड़ी भूमिका थी। यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं प्रवीण कुमार तेवतिया। और अब इन्होंने जो दुनिया की सबसे कठिन स्पर्धा मानी जाती है आयरन मैन, उसमें इन्होंने भाग लिया है। अब दोस्तों, इनके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के स्थित भटौना गांव के रहने वाले हैं और इन्होंने 26 नवंबर 2008 में जो मुंबई में आतंकी हमला हुआ था उस समय ये मरीन ड्राइवर थे और कमांडो ऑपरेशन करने वाली दूसरी टीम में ये शामिल होकर के होटल पहुंचे थे।
और दोस्तों वहाँ उस होटल में जो आतंकवादी थे, जिस कमरे में वो छिपे हुए थे, उसमें बहुत ही घना अंधेरा था और जान की परवाह ना करते हुए ये जो मरीन कमांडो हैं प्रवीण कुमार तेवतिया, ये कमरे में घुस गए और आतंकवादियों ने प्रवीण तेवतिया पर गोलियाँ बरसा दी। एक गोली इनके सीने में आर पार हो गई थी, लेकिन फिर भी घायल होने के बावजूद भी प्रवीण कुमार तेवतिया ने हार नहीं मानी और तीन आतंकवादियों को ढेर कर दिया। और इसके बाद फिर इन्हें जो है शौर्य पुरस्कार उससे भी इन्हें सम्मानित किया गया था। और दोस्तों ये जो प्रवीण कुमार तेवतिया है, ये आतंकवादियों से लोहा लेते हुए कई गोलियाँ इनके फेफड़े को भेद कर गई थीं और इसके बाद इनके कई ऑपरेशन हुए और उसमें इनका नौ साल का इलाज चला था, लेकिन फिर भी इन्होंने हौसला नहीं खोया। और जो दोस्तों डॉक्टर थे, डॉक्टरों का ये कहना था कि ये फेफड़ों की बीमारी से ग्रस्त हैं और इन्हें ऑक्सीजन की कमी वाले दुर्गम इलाके में जाने ना दिया जाए, लेकिन फिर भी जो प्रवीण कुमार तेवतिया हैं उनका जज्बा है और ये केवल जो ऑक्सीजन कमी वाले क्षेत्र हैं वहाँ जा ही नहीं रहे, बल्कि वहाँ पर जाकर के मैराथन दौड़ेंगे। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहते हैं और ये बहुत ही साहसी व्यक्ति हैं। और ये कहाँ के निवासी हैं? तो उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के ये निवासी हैं, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में योगेश प्रवीण का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए है 2016, बी है 2017, सी है 2018 और डी है 2019। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 2019। प्रख्यात इतिहासकार और अवध के विशेष रूप से लखनऊ के एक विशेषज्ञ योगेश प्रवीण का अप्रैल 2021 में निधन हो गया। 2019 में पद्मश्री से सम्मानित वे ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ के साथ भी एक लंबे समय तक जुड़े रहे। उन्होंने अवधी संस्कृति और लखनऊ पर 30 से अधिक पुस्तकें लिखीं और अखबारों और पत्रिकाओं में कई लेखों का योगदान दिया। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये प्रसिद्ध इतिहासकार हैं अवध के और विशेष रूप से लखनऊ के। इनका नाम क्या है? तो योगेश प्रवीण। इनका अभी हाल ही में अप्रैल में निधन हो गया है और इन्हें 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं योगेश प्रवीण जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने निम्न में से किस रिटायर्ड जस्टिस को उप लोकायुक्त नियुक्त किया है? ऑप्शन नंबर ए है राहुल सचदेवा, बी है सुरेंद्र कुमार यादव, सी है प्रमोद कुमार और डी है संजय सिंह। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Surendra Kumar Yadav.
अयोध्या बाबरी विध्वंस मामले में बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी समेत 32 आरोपियों को बरी करने वाले सीबीआई की विशेष अदालत के पूर्व न्यायाधीश सुरेंद्र कुमार यादव को उप लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। साल 2019 अगस्त में जज सुरेंद्र कुमार यादव रिटायर हो रहे थे, लेकिन मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए उन्हें 11 महीने का अतिरिक्त समय और दिया गया था। रिटायर्ड जस्टिस सुरेंद्र कुमार यादव को सोमवार को उप लोकायुक्त के पद की शपथ लोकायुक्त जस्टिस संजय मिश्रा ने दिलाई है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के उप लोकायुक्त के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है, तो जस्टिस सुरेंद्र कुमार यादव को उत्तर प्रदेश के उप लोकायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। अब दोस्तों, उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त और उप लोकायुक्त कितने होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश में ये एक भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल हैं और इस पर एक लोकायुक्त होते हैं और तीन उप लोकायुक्त नियुक्त होते हैं। और वर्तमान में उप लोकायुक्त के पद पर कौन-कौन नियुक्त है, तो शंभू सिंह जो कि 4 अगस्त 2016 में नियुक्त हुए थे, और दूसरे हैं दिनेश कुमार सिंह जो कि 6 जून 2020 को नियुक्त हुए थे। और दोस्तों, और तीसरे कौन है, तो आपको ध्यान रखना है कि जस्टिस सुरेंद्र कुमार यादव को तीसरे उप लोकायुक्त के तौर पर नियुक्त किया गया है। और उत्तर प्रदेश में जो लोकायुक्त हैं वो कौन है, तो जस्टिस संजय मिश्रा उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त हैं। और दोस्तों, लोकायुक्त और उप लोकायुक्त का जो कार्यकाल होता है वो 8 वर्ष का होता है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है 3 अप्रैल 1919, बी है 13 अप्रैल 1919, सी है 14 अप्रैल 1920 और डी है 23 अप्रैल 1920। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 13 अप्रैल 1919। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसी दिन अमृतसर के जलियांवाला बाग नामक स्थान पर जनरल डायर ने हजारों निहत्थे भारतीयों की भीड़ पर गोली चलवाई थी। इसमें हजारों लोगों को मारे जाने की बात कही जाती है। 13 अप्रैल 2021 को इस हत्याकांड को 102 साल हो गए हैं। रॉलेट एक्ट के विरोध में दो प्रमुख नेताओं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और इस बार जो 2021 में 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग कांड है, इसके 102 साल पूरे हुए हैं। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और दोस्तों, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो जलियांवाला बाग हत्याकांड था, इसमें किसने जो भारतीय निहत्थी भीड़ थी उस पर गोली चलाने का आदेश दिया था? तो आपको ध्यान रखना है जनरल डायर ने, जो कि एक अंग्रेज ऑफिसर था, अंग्रेज अधिकारी था, उसने निहत्थे लोगों पर गोली चलाने का आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है, आईपीएल इतिहास में 350 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? ऑप्शन नंबर ए है महेंद्र सिंह धोनी, बी है मयंक अग्रवाल, सी है क्रिस गेल और डी है विराट कोहली। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Chris Gayle. Punjab Kings के बाएं हाथ के बल्लेबाज क्रिस गेल ने आईपीएल 2021 के पहले ही मैच में एक और रिकॉर्ड अपने नाम किया है। गेल आईपीएल में 350 छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। दूसरे स्थान पर दो सौ सैंतीस छक्कों के साथ एबी डिविलियर्स हैं। इस लिस्ट में तीसरे स्थान पर कौन है? तो दो दो सौ सोलह छक्कों के साथ चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी हैं। इसके बाद रोहित शर्मा 214 और विराट कोहली 201 छक्कों के साथ चौथे और पांचवें स्थान पर हैं। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि आईपीएल में सबसे अधिक छक्के लगाने वाला कौन बन गया है? तो क्रिस गेल 350 छक्के लगाने वाले ये सबसे अधिक छक्के लगाने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं, पहले बल्लेबाज बन गए हैं। और दूसरे नंबर पर कौन है? तो एबी डिविलियर्स हैं जिन्होंने दो सौ सैंतीस छक्के लगाए हैं। और तीसरे नंबर पर हैं महेंद्र सिंह धोनी जिन्होंने 216 छक्के लगाए हैं। और चौथे नंबर पर हैं रोहित शर्मा जिन्होंने 214 और पांचवें नंबर पर हैं विराट कोहली जिन्होंने 201 छक्के लगाए हैं। और दोस्तों जो क्रिस गेल हैं ये इस समय आईपीएल 2021 में पंजाब किंग्स के लिए खेल रहे हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये किस देश के निवासी हैं? तो जमैका के ये निवासी हैं। यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं ये हैं क्रिस गेल जो कि पंजाब किंग्स के लिए खेल रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में आहार क्रांति किसने शुरू की है? ऑप्शन नंबर ए है राजनाथ सिंह, बी है डॉक्टर हर्षवर्धन, सी है पीएम नरेंद्र मोदी और डी है पीयूष गोयल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B doctor Harshvardhan. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने 13 अप्रैल 2021 को आहार क्रांति की शुरुआत की। एक पोषण संतुलित आहार की आवश्यकता के संदेश को फैलाने और सभी स्थानीय फलों और सब्जियों तक पहुंच के महत्व को समझाने के उद्देश्य से एक मिशन है। मिशन को लॉन्च करने के लिए विजना भारतीय विभा और ग्लोबल इंडियन साइंटिस्ट और टेक्नोक्रेट्स फोरम जीआईएसटी एक साथ आए हैं। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि आहार क्रांति की शुरुआत किसने की है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने 13 अप्रैल 2021 को आहार क्रांति की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पारिस्थितिकी और पर्यावरण संतुलन बनाए रखने के लिए पिछले तीन वर्षों में देश भर में कितने पेड़ लगाए हैं? ऑप्शन नंबर ए है जीरो दशमलव पाँच करोड़, बी है एक करोड़, सी है दो करोड़ और डी है तीन करोड़। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी एक करोड़ पौधे।
भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पारिस्थितिकी और पर्यावरण संतुलन बनाए रखने के लिए पिछले तीन वर्ष में पूरे देश में लगभग एक करोड़ पेड़ लगाए हैं। जियो टैगिंग से पौधों की वृद्धि और स्वास्थ्य को ट्रैक करने और नमूनों के अस्तित्व को सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी। 33 लाख किलोमीटर का भारतीय सड़क नेटवर्क विश्व में दूसरा सबसे बड़ा है और इसमें लगभग छियानवे हज़ार किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि पिछले तीन वर्षों में पूरे देश में लगभग एक करोड़ पेड़ लगाए गए हैं और जो भारतीय सड़क नेटवर्क है ये विश्व में दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कितना है तो 33 लाख किलोमीटर का भारतीय सड़क नेटवर्क है और इसमें छियानवे हज़ार किलोमीटर का जो सड़क है वो राष्ट्रीय राजमार्ग है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर कहाँ बनाया जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए है मुंबई, बी है नई दिल्ली, सी है बेंगलुरु और डी है पटना। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी बेंगलुरु। भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर बेंगलुरु में बनाया जा रहा है। इसका निर्माण माना प्रोजेक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। इस फॉरेस्ट टावर का नाम है माना फॉरेस्टा। दरअसल यह अपार्टमेंट का एक टावर कॉम्प्लेक्स है जिसमें खिड़की एवं बालकनी में पेड़ पौधे एवं लताएँ काफ़ी रहती हैं। इसकी प्रेरणा इटली में इस कॉन्सेप्ट पर बनी बॉस्को वर्टिकल नामक बिल्डिंग से ली गई है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर कहाँ पर बनाया गया, तो बेंगलुरु में बनाया गया। और दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और इसका निर्माण किसने किया है, तो माना प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। और इस फॉरेस्ट टावर का नाम क्या है, तो माना फॉरेस्टा इसका नाम है। और दोस्तों इसकी प्रेरणा कहाँ से ली गई, तो इटली में इस कॉन्सेप्ट पर बनी बॉस्को वर्टिकल नामक एक बिल्डिंग है, उससे इसके बनाए जाने की प्रेरणा ली गई। यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं, यह है भारत का पहला फॉरेस्ट टावर। यहाँ पर इमेज में आप देख सकते हैं इस तरह का ये होता है फॉरेस्ट टावर जो कि बेंगलुरु में बनाया गया है और ये भारत का पहला फॉरेस्ट टावर है। अगला क्वेश्चन है, बोहाग बिहू पर्व निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है लद्दाख, बी है असम, सी है हिमाचल प्रदेश और डी है जम्मू कश्मीर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी असम।
बोहाग बिहू पर्व असम में मनाए जाने वाले बड़े त्योहारों में से एक है। यह असमिया नववर्ष की शुरुआत के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। यह पर्व मध्य अप्रैल में शुरू होता है और सात दिनों तक चलता है। इस पर्व को रोंगाली बिहू के नाम से भी जाना जाता है। इस पर्व के अवसर पर लोगों द्वारा राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य बिहू प्रदर्शित किया जाता है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि बोहाग बिहू पर्व जो है वो असम में मनाए जाने वाला एक त्यौहार है। और दोस्तों, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि जो लोक नृत्य बिहू है ये किस राज्य से संबंधित है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो लोक नृत्य है बिहू ये असम से संबंधित है, ये असम का लोक नृत्य है। अब दोस्तों, ये असम का त्यौहार है तो असम के बारे में जानते हैं। यह है मैप में असम। असम की कैपिटल है दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल और असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया एनर्जी डैशबोर्ड 2.0 किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ऑप्शन नंबर ए है हिंदुस्तान पेट्रोलियम, बी है शिक्षा मंत्रालय, सी है नीति आयोग और डी है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी नीति आयोग। हाल ही में नीति आयोग ने इंडिया एनर्जी डैशबोर्ड 2.0 लॉन्च किया। नीति आयोग ने इसके पहले संस्करण की शुरुआत 2017 में की थी। इसका मकसद देश के ऊर्जा से जुड़े डाटा का एक केंद्रीय डेटाबेस तैयार करना है। केंद्रीय ऊर्जा प्राधिकरण, कोयला नियंत्रक संगठन और पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा प्रकाशित किए गए ऊर्जा से जुड़े आंकड़ों को इस डैशबोर्ड में संकलित किया जाता है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि इंडिया एनर्जी डैशबोर्ड 2.0 किसने लॉन्च किया है, तो नीति आयोग ने इसे लॉन्च किया है। और दोस्तों, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। और नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो राजीव कुमार नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। और नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो कौन है? तो अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नीति आयोग से रिलेटेड अच्छे से ध्यान रखनी है। तो दोस्तों, ये थे 14 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में खुदाई के दौरान 6000 साल पुराने दांत मिले हैं? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, हमीरपुर। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, अप्रैल 2021 में अगले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बनेंगे? ऑप्शन नंबर ए है टी एस कृष्णमूर्ति, बी है हरिशंकर ब्रह्मा, सी है सुशील चंद्रा और डी है एन गोपाल स्वामी। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.